गुरुदेव, अक्सर ये कहा जाता है कि जो शिव हैं वो आदि अनंत है और उन्हीं से ही हर चीज की उत्पत्ति होती है, और अभी आपने बोला कि विष्णु जी से उत्पत्ति हुई, हालांकि सब एक हैं, मैं इस बात को मानता हूं, लेकिन जो शिव भक्त हैं उनको जरूर ये क्लैरिटी लगेगी कि आदि और अनंत शिव है या विष्णु।
देखिए, हमारे जो पुराणों में कहा गया है आदि अनंत तो महादेव हैं, उनसे ही महासर्ग और महाप्रलय दोनों उनसे ही शुरू होकर उन पे ही खत्म, खत, समाप्त होते हैं। लेकिन यहाँ मैं एक चीज आप सबसे कहना चाहता हूं कि बेसन की बर्फी हो, मिठाई हो, लड्डू हो, चाहे उसका कोई व्यंजन हो जो नमकीन हो, चरका हो, अगर हम तत्व से देखने जाएंगे तो उसके अंदर क्या निकलेगा?
बेसन।
बेसन ही निकलेगा।
हम्म।
दूसरा प्रश्न मेरा यह है कि हम कहते हैं महाप्रलय। महाप्रलय क्या है? जब हर अंश शिवांश में विलीन हो जाए उसे महाप्रलय कहते हैं। प्रश्न यह है कि महाप्रलय क्या दुख का विषय है? मेरे हिसाब से तो ये घर वापसी है कि जिसके अंश हम थे, हम भटक गए, हम उसे नहीं पहचान पाए, दुख भोगते रहे, लेकिन वो क्षण आया जब हम वापस अपने मूल में समा रहे हैं, जिसे सब महाप्रलय कहते हैं। अब प्रश्न इतना है कि क्या विष्णु भगवान शिव में नहीं समा गए? क्या ब्रह्मा जी भगवान शिव में नहीं समा गए? और यदि समा गए तो कोई दूसरा तीसरे में नहीं समा सकता, स्वयं ही स्वयं में समा सकते हैं। तो भिन्नता कहाँ है?
तो मूल तत्व शिव हो गए।